वंदे मातरम दोस्तों, मैं Ravi Chaudhary स्वागत करता हूं हमारे चैनल Ravi Chaudhary Teri Meri Baatein में। एनालाइज टू तेरी मेरी बातें। दोस्तों मैं आपको बता दूं, हाल में ही Laal Singh Chaddha रिलीज हुई थी और उसके थिएट्रिकल रिलीज होने के बाद आमिर खान जी ने सोचा कि इसको ओटीटी पे रिलीज़ किया जाए, लेकिन सभी ओटीटी वालों ने अपने पैर पीछे कर लिए हैं, जिसके कारण थिएट्रिकल तो लॉस हुआ ही हुआ, साथ ही साथ डिजिटल लॉस के चांसेस पूरे और पूरे हैं। मैं आपको बता दूं दोस्तों, अभी हाल में ही समझौता हुआ आमिर खान जी और Netflix के बीच। वैसे तो आमिर खान जी अपनी थिएट्रिकल फिल्म छः महीने से पहले ओटीटी पे रिलीज नहीं करते।
पैसा बर्बाद बहन चोद।
बायकॉट बॉलीवुड ट्रेंडिंग हो रहा है, तब से फिल्में जो है सारी की सारी रद्द होती जा रही है, फिल्मों के शो कैंसिल होते जा रहे हैं, सिनेमाघर खाली होते जा रहे हैं और इस बीच फिल्मों को भारी मात्रा में नुकसान झेलना पड़ रहा है। अभी आमिर खान जी अपनी फिल्म को Netflix पर रिलीज़ करना चाहते हैं और उन्होंने Netflix से 150 करोड़ की मांग की है।
कैसे कैसे लोग रहते हैं यार।
हाँ जी दोस्तों, आप मुझे लगता है घबरा गए होंगे। जी हाँ, दोबारा मैं बोलता हूँ, 150 करोड़ की डिमांड की उन्होंने। हालांकि फिल्म ने पूरे थिएटर पे ही 50 करोड़ से ज़्यादा की कमाई नहीं की है। उन्होंने सोचा कि जो 180 करोड़ लगे हैं वो तो कहीं ना कहीं से निकालना ही पड़ेगा। हाल में ही वितरकों ने अपना पैसा सारा का सारा वसूल कर लिया है आमिर खान जी से। अब आमिर खान जी की पॉकेट खाली की खाली हो गई है।
ऐसे हालात में बेहतर यही है कि वक्त रहते इंसान सतर्क होकर अपने जज्बात को काबू में रखकर अपने कदम पीछे हटा ले और अपनी जिंदगी को एक नई दिशा की तरफ मोड़ने की कोशिश करे।
Netflix ने अपने कदम पीछे हटा लिए हैं। उन्होंने वापस बोला कि भैया हम 80 से 90 करोड़ तक ही सीमित रह पाएंगे, लेकिन आमिर खान जी फाइट करते हुए बोल रहे हैं कि हमें 125 करोड़ चाहिए ही चाहिए।
टपाटप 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 मालूम ना।
इस बीच फाइनल जो समझौता हुआ है आमिर खान जी और Netflix के बीच में, वो महज 90-80 करोड़ के आसपास का हुआ है। ऐसा सूत्र लोग बता रहे हैं कि 80-90 करोड़ में आमिर खान जी फाइनल डन हो गए हैं।
मजा आया।
और महज 8 हफ्तों में ये फिल्म आपके बीच होगी ओटीटी पर। सूत्रों से भी पता लगाया जा रहा है कि आमिर खान की फिल्में जो है इंटरनेशनली बहुत धूम तो मचाती मचाती है। उनकी फिल्में ज़्यादातर चीन से बहुत पैसा कमाती है। आपको पता हो तो दंगल जैसी फिल्में, सीक्रेट सुपरस्टार, थ्री इडियट, ये फिल्में चीन में बहुत चली थी और आमिर खान की फ़ैन फॉलोइंग चीन में सबसे ज़्यादा है। दोस्त मैं आपको ये भी बता दूं कि आमिर खान जी को भले ही नुकसान हुआ हो इंडिया में, लेकिन वो सोच रहे हैं कि हम इस फिल्म को चीन और बाकी कंट्रियों में रिलीज़ करेंगे और वहाँ से मुनाफा कमाएंगे।
कौन है ये लोग?
कहां से आते हैं ये?
लेकिन कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि आमिर खान जी इस बार विफल हो जाएंगे, क्योंकि सुनने में आ रहा है, सूत्र लोग ऐसा बता रहे हैं कि चीन में भी ये फिल्म जो है ज़्यादा चल नहीं पाई। जी हाँ दोस्तों, लोग इसका बहिष्कार कर रहे हैं, बायकॉट कर रहे हैं।
ये फंस गया।
मुझे लगता है कि अगर उनको अपनी फिल्मों को हिट करना है तो कहीं ना कहीं देश के हित में और देश जैसा फिल्म चाहती है उनको वैसा ही फिल्म बनाना पड़ेगा। बने रहिए, जुड़े रहिए और हमारे चैनल को Apna pyar dete rahiye और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें for latest video. Thank you.